नमस्कार फ्रेंड स्वागत आप सुभी का हमारे इस यूटूब चैनल में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम जानेंगे 3X VPN अप्लिकेशन क्या है आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं आप इस अप्लिकेशन के यूज फिरियो फायर एंड पबजी जैसे गेमो में भी कैसे कर पाएंगे तो दोस्तो इसी के बारे में यहाँ पर हम जानेंगे तो सबसे पहले आपको इस अप्लिकेशन इंस्टाल कर लेना होगा और आपको इस परकार से add देखने को मिलता एड को close कर देते हैं तो आपको इस परकार से interface देखने को मिल जाता आप दे सकते हैं type to connect का option इस पर type करके आप यहाँ पर VPN को असानी से connect कर पाएंगे और आप उपर दे सकते हैं smart connect simply आपको इस पर type करना होगा type करने के बाद दोस्तों आपको इस परकार से यहाँ पर server देखने को मिल जाता आप यहाँ पर United States दे सकते हैं जो कि यहाँ एक smart server है आपको नीचे premium का भी server देखने को मिल जाता है जो अभी lock है आप यहाँ पर देख सकते हैं आप premium लेके ही आप यहाँ पर खोल पाएंगे तो simply आपको इस परकार से बहुत से server देखने को मिल जाते हैं जो कि free server है आप यहाँ पर दे सकते हैं Canada का server दे सकते हैं जो कि smart server है आपको यहाँ पर इस परकार से बहुत से server देखने को मिलता है आप यहाँ पर किसी भी server को connect कर सकते हैं तो चलिए हम यहाँ पर किसी एक server को connect कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Japan का server इस पर type कर देते हैं तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो server है यहाँ पर connect हो चुका है आप कुछ इस तरह से यहाँ पर server connect भी कर पाएंगे और इसी के साथ आप नीचे दे सकते हैं लिखा हुआ है fix the network simply आप दे सकते हैं तो आप दे सकते हैं please connect bpn first simply आपको यहाँ पर bpn connect करना होगा तो आप दे सकते हैं type to connect है इस पर type करके आप bpn को असानी से यहाँ पर connect कर पाएंगे और आप उपर दे सकते हैं three line का option उस पर type कर देते हैं तो आप यहाँ पर दे सकते हैं apps using bpn आप दे सकते हैं feedback दे सकते हैं इस तरह से आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम bpn को connect करके भी दिखा देते हैं तो simply type 2 connect वाले option पर type करेंगे तो आपको इस परकार से permission माएंगा हम यहाँ पर all page लाव कर देते हैं तो आप दे सकते हैं connecting हमारा दिखा रहा है तो simply आपको थोड़ दर बेट कर लेना होगा हमारा यहाँ पर अभी connecting हो रहा है तो हम बेट कर लेते हैं तो आप दे सकते हमारा जो bpn है यहाँ पर connect हो चुका है get more time दे सकते हैं इस पर आपको type करना होगा हम type कर देते हैं और आप उपर दे सकते हैं upload and download का option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो simply हम यहाँ पर get more time वाले option पर type करते हैं तो आप दे सकते हैं आपको यहाँ पर minute देखने को मिल जाता है आउर आप दे सकते हैं type to stop का option उस पर type करके आप यहाँ पर bpn को stop कर पाएंगे तो simply आप दे सकते हैं हमारा जो bpn है disconnected भी हो चुका है और आप यहाँ पर दे सकते हैं इस परकार से जानकारी मिल जाते हैं यह हमारा bpn है पर disconnect हो चुका है तो इस तरह से आप यहाँ पर bpn को और type में connect कर सकते हैं and one type में ही आप इस bpn को disconnect कर सकते हैं